तो हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल में। तो आज हम यहाँ पे फिर से डिस्कस करेंगे उत्तराखंड में जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत 380 पदों पे प्राइमरी शिक्षा में विशेष शिक्षक की भर्तियाँ निकली हैं, इसके बारे में हम आज बात करेंगे। आज हम यहाँ पे चमोली डिस्ट्रिक्ट के बारे में बात करेंगे, चमोली जनपद के बारे में बात की जाएगी। और इससे पहले हम लगभग कई सारी डिस्ट्रिक्टों के बारे में, जितने भी डिस्ट्रिक्टों में फॉर्म निकले हैं उनके बारे में बात कर चुके हैं, चाहे गढ़वाल मंडल हो चाहे कुमाऊं मंडल हो, सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे नीचे, वहाँ से आप उनको देख सकते हैं, डाउनलोड भी कर सकते हैं और फॉर्म भी भर सकते हैं। उनमें सभी को हमने डिस्कस किया है कितने पद किसमें हैं। आज आप देख सकते हैं ये विज्ञप्ति जिला शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक शिक्षा चमोली के कार्यालय से जो है विज्ञापित हुई है। आप इसमें कल की डेट देख सकते हैं और, और आप देख सकते हैं कि इसमें विज्ञापन प्रकाशन की तिथि लिखी हुई है। ऑफलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि 18 मई है, यानी इससे ये पता चलता है कि ये सिर्फ ऑफलाइन आवेदन हम कर सकते हैं, ऑनलाइन आवेदन नहीं किया जा सकता, आपको फॉर्म भर के भेजना पड़ेगा। ऑफलाइन आवेदन करके फॉर्म भर के कहाँ भेजना है, इधर भेजना है, कार्यालय जिला शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक शिक्षा चमोली गोपेश्वर में। बात करते हैं कुल पदों की, तो कुल मिला के 36 पद रखे गए हैं चमोली जनपद के लिए, 7 एससी के लिए हैं, 1 एसटी के लिए है, ओबीसी के लिए 5 है, ईडब्ल्यूएस के लिए 3 है, पीएच के लिए 1 है और अदर कैटेगरी के लिए, वुमन के लिए, अदर के लिए, जनरल के लिए 19 पदों को रखा गया है। ठीक है, अब बात करते हैं इसमें सिलेक्शन कैसे होगा। तो इसमें जो सिलेक्शन का प्रोसेस है वो बहुत ही सिंपल है। सिंपल बोले तो इसमें सिर्फ और सिर्फ मेरिट के आधार पर सिलेक्शन होगा, यानी मेरिट के आधार पर जो है लिया जाएगा, सिलेक्शन होगा, रिटन एग्जाम नहीं होगा इसमें। अब बात करते हैं मेरिट कैसे बनेगी। तो मेरिट बनाने के कुछ सिंपल से फॉर्मूले हैं, टेंथ के, ट्वेल्थ के, ग्रेजुएशन के, सी टेट, यू टेट के और स्पेशल बी एड के। तो इसके लिए फॉर्मूले हैं, टेंथ में ट्वेल्थ में कितने से मल्टीप्लाई गुणा भाग करना है, ये मैंने वीडियो बनाया हुआ है, नीचे डिस्क्रिप्शन में पहला वीडियो आपको उसी का मिलेगा, आप खुद भी अपनी मेरिट बना सकते हैं और वहाँ से उसको देख भी सकते हैं। अब बात करते हैं कि इसके लिए पात्रताएं क्या रखी गई हैं। तो सबसे पहले ये, ये आप इसमें वही अप्लाई कर सकता है जो उत्तराखंड का नागरिक है, यानी इसके पास मूल निवास है, मूल निवास की भी कॉपी, एक कॉपी अटेस्टेड करके फॉर्म के साथ जाएगी। इसके अलावा इसके लिए जो क्वालिफिकेशन है वो सी टेट या यू टेट फर्स्ट होना चाहिए, ग्रेजुएशन भी साथ में होना चाहिए और, और क्या होना चाहिए, स्पेशल बीएड भी होना चाहिए इसमें, तभी बात बनेगी इसमें। और, और यही है ना, U TET, C TET first, graduation, special BEd, ये तीन चीज़ें बहुत ही ज़रूरी हैं। स्पेशल बीएड का मतलब होता है दिव्यांग बच्चों को पढ़ाने के लिए जो बीएड होता है उसे स्पेशल बीएड बोलते हैं, और वो भी ज़रूरी है, बिना उसके काम चलने वाला नहीं है। जिसने 2 साल का बीएड किया है या 2 साल का डीएलएड किया है वो इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकता, सीधी सी बात ही है। ठीक है, क्योंकि ये समूह गौ का पद है तो इसमें सिर्फ वही अप्लाई कर सकता है जिसके पास उत्तराखंड का मूल निवास हो, उसकी फ़ोटोकॉपी भी जाएगी वहाँ पे। इसके अलावा आयु की बात करें, एज की, तो एज इसकी एज जो है वो 21 से लेके 42 के बीच है। तो अगर इस बीच में आप पढ़ सकते हैं तो आप इसको ज़रूर देख सकते हैं। और कैसे करना है बाकी मैंने आपको ज़रूरी बातें बता दी हैं। अब बात करते हैं अप्लाई कैसे करना है। तो अप्लाई ऐसे करना है, एक फॉर्म भरना है, नीचे मैं आपको फॉर्म दिखाता हूँ एक, वो फॉर्म भरकर उसका प्रिंट आउट निकाल के उसको मैं अपने टेलीग्राम चैनल में डाल दूँगा। उसका प्रिंट आउट निकाल के आपको उसको साफ साफ भरना है, अपने सभी डॉक्यूमेंट्स की को सेल्फ अटेस्टेड करना है और वो भर के उसके अंदर एक एक लिफाफा लगाना है छोटा वाला ए फोर साइज़ का, और उसके अंदर तीस रुपये के डाक टिकट उस लिफाफे पे चिपकाने हैं और इन सबको भेज देना है। कहाँ पे? यहाँ भेजना है, इस तरफ, इस इस पते पे भेजना है। जिला शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक शिक्षा चमोली जनपद के लिए, गोपेश्वर के लिए इसको भेजना है। यहाँ पे देख सकते हैं, और तब जाके बात बनेगी। ठीक है, बाकी वो फॉर्म मैं नीचे दे दूंगा, आप उसको वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you so much, God bless you all.